So let's start a new video and the topic is how can you reduce your face fat? यह सब करने से नहीं होता नहीं होता भई या face fat particularly एक तो बात मन में गार लो या लिख लो या कहीं से भी डाल लो जहां से जगा मिले कि कभी भी spot reduction नहीं हो सकता फैट का कभी particular जगा से आपको आम से ही fat reduce करना है वो कभी possible नहीं है आपको overall body fat reduce करना है तो ही आदिगा पर एक्जम्पल कोई अगर fat loss कर रहा है उसका पेट बहुत बढ़ा है और देख रहा है उसका 5 kg कम हो गया लेकिन पेट फ्लैट नहीं हो इसका मतलब क्या है overall body fat reduce हुआ है ऐसा नहीं उसका पेट से fat नहीं गया पेट का सामान जादा है इसल तो आपको callus deficit diet पे जाना है जो आपका actual body fat reduce करेगा फैट बहुत तरीके से होते हैं subcutaneous fat, visual fat, essential fat essential fat को आप कभी भी body से निकाल नहीं पाओगे वो रहेगा वो essential है उसका काम बहुत ही vital है आपको काम करना है आपका visual fat गेन ना करे cortisol जादा release ना करे, stress ना ले, नीन पूरा हो, etc, etc, and subcutaneous fat कोई-कोई चाहता है कि उसका vascular हो, अच्छा दिखे, tone दिखे, तो उसको पर काम करना होगा कि subcutaneous fat, चमरा के निच जो fat हो अगर आप calories deficit diet पे रहोगे तो ही आपका पूरा body का fat reduce होगा, एक condition है इसमें आपका hormonal balance भी होना चाहिए, hormonal imbalance से भी आपका body fat gain होता है तो उसको ध्यान पर रहत हुए, आपको calories deficit diet बनाना है, hormonal balance के साथ and आपको पूरा body fat reduce करना है, तो ही आपका face fat जाएगा च्विंगम चवाने से कभी भी face fat नहीं जाता है मिथ है, यह बहुत बड़ा मिथ है, बहुत तो खुतियापा है च्विंगम चबाने से हैं, टेहरे मेना उमू करने से कभी body fat, sorry, face fat reduce नहीं होता उसके लिए overall पूरा body fat को reduce करना होता है, तो ही यह घुसेगा, नहीं तो नहीं घुसेगा jawline वाले जो निकालते हैं अभी, वो इसी से होता है किसी के बहकावे पे मत आईए, आप पूरा body fat reduce कीए आपका ऐसे ही आपका पूरा जो आप चाहती हो आजाएगा उसके लिए क्या चाहिए आपको पूरा body fat reduce, overall उसके लिए calories deficit diet and hormonal balance and of course, अगर आपको कुछ एक्स्टार्डिनेश है आपको workout भी आना होता है thank you so much